हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल कुक विद अनीसा में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट अनीसा। आज मैं आपके लिए प्योर वेज थाली लेके आई हूं, जो कि बिना प्याज बिना लहसुन के मैंने बनाया है। ये मैंने अक्षय नवमी के अवसर पे बनाया था। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। फ्रेंड्स, वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए बिना स्किप किए हुए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है कढ़ाई, इसमें मैं डाल रही हूँ ऑयल और इसमें अब मैं डाल दूँगी मेथी दाना। और मेथी दाना लाल हो चुका है तो इसमें मैंने डाल दिया है लौकी, जिसे मैंने कद्दूकस करके रख लिया था। और इसमें मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, नमक और इसमें मैं मिर्ची, हरी मिर्ची कट करके डाल रही हूँ। आप लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं। और इसे मैं अच्छी तरह से भून लूँगी ढक के, जब तक ये अच्छी तरह से गल ना जाए। इसे हमें, जो हमारे यहाँ इसको लौकी का भुजिया बोलते हैं, तो अच्छे से इसे हमें ढक के पकाना है। तब तक मैं यहाँ दाल चढ़ा देती हूँ। तो यहाँ मैंने दाल ले लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ पानी और इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, नमक और नमक के साथ ही मैं तेज़पत्ता भी इसमें डालूंगी, जिससे कि दाल का स्वाद जो है वो बहुत ही अच्छा बन जाता है। इसमें मैं टमाटर भी यहीं पे डाल रही हूँ, जिससे कि हमारा फटाफट से बन जाए। बीच में हम जो हमारा लौकी का भुजिया है उसको भी चेक करते रहेंगे ताकि वो जले ना नीचे से और अच्छे से वो गल जाए। तो यहाँ पे मैंने सूरन ले लिया है, तो इसको भी मैं दाल में ही डाल दूँगी, जिससे कि ये अच्छे से गल जाए और हमारा काम आसान हो जाए। तो यहाँ पे दाल को मैंने कर दिया है बंद और इसको हम गैस पे चढ़ा देंगे। तब तक ये देखिए हमारी लौकी की जो भुजिया है वो भी रेडी हो चुकी है, बिल्कुल भी पानी नहीं है अब इसमें। तो इसको हम निकाल लेंगे। और फिर से मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है, इसमें मैंने ऑयल डाल दिया है और इसमें मैंने डाला है पंचफोरन, तेज पत्ता और लाल मिर्च और इसमें मैं डाल रही हूँ हींग। और जब ये लाल हो जाएगा फिर इसमें मैं डाल दूँगी गोभी और इसका हमें सब्जी बनाना है। तो यहाँ पे गोभी डाल रही हूँ मैं और गोभी को हमें अच्छे से भून लेना है जब तक कि ये लाल ना हो जाए। हमारे यहाँ इसको डालना बोलते हैं, आपके यहाँ क्या बोलते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसमें आलू, पंपकिन ये सब भी पड़ता है, बहुत ही टेस्टी बनता है ये। भंडारे की जो सब्जी होती है बिल्कुल वैसा ही स्वाद इसका होता है। तो यहाँ पे मैंने आलू ले लिया है कटा हुआ और आप देख सकते हैं कि इसका छिलका हमने नहीं हटाया है, ये इसी तरह से डाला जाता है। और इसमें मैंने ले लिया है पंपकिन, जिसे मीठा पेठा भी बोलते हैं। और इसमें मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, स्वादानुसार नमक और इसको हम अच्छे से चला लेंगे। और इसे भी हमें ढक के पकाना है ताकि जो हमारा आलू और पंपकिन है वो जल्दी से गल जाए, इससे हमारे खाना जो है जल्दी बन जाता है ढक देने से।
तो जब तक ये हो रहा है फ्रेंड्स, तो हम देख लेते हैं हमारा दाल भी रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने दूसरा कढ़ाई चढ़ा लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ ऑयल और इसमें भी मैंने मेथी दाना डाल दिया है और हींग डाल दिया है और इसमें मैं पंपकिन डाल रही हूँ। इसको मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। इसका भी हमें भुजिया बनाना है, एकदम चटनी के जैसे बन जाता है। तो इसमें भी मैंने डाल दिया है नमक, हल्दी और इसे भी मैं कर लूँगी अच्छे से मिक्स और इसको भी हम ढक के पका लेंगे जब तक ये अच्छे से गल ना जाए। तो इसे यहाँ पे मैं ढक देती हूँ और हम देख लेते हैं हमारी सब्जी। तो सब्जी भी हमें बीच में देखते रहना है ताकि वो जले नहीं। तो इस तरह से हमें सब्जी को भी चला लेना है। अब इसमें मैं टमाटर और हरी मिर्च कट करके डाल रही हूँ और यहाँ मैंने डाल दिया है धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और ज़्यादा मसाले मैं यूज़ नहीं करती हूँ। तो बहुत ही कम मसालों में जो हमारा खाना है बहुत ही टेस्टी सा रेडी हो चुका है। तो इसमें मैं डाल रही हूँ पानी। ये सब्जी भून चुका था अच्छे से, तो यहाँ पे मैं मैंने पानी डाल दिया है और ये देखिए ये बॉयल होने लगा है। इसमें मैं डाल रही हूँ अदरक, क्योंकि हम जो है लहसुन प्याज कुछ भी नहीं डाल रहे हैं। तो चलिए अब हम पंपकिन को देख लेते हैं। तो ये भी गल चुका है, इसे हमें अच्छे से मैश कर लेना है। तो ये भी इस तरह से चलाते हुए अच्छे से जो है तुरंत में मैश हो जाता है। तो यहाँ देखिए ये पंपकिन मैश हो चुका है, इसमें मैंने जीरा पाउडर डाल दिया है और ये भी रेडी हो चुका है। तो अब इसको भी मैं हटा लूँगी, ये रेडी हो चुका है। तो हम सब्जी देख लेते हैं। तो सब्जी और यहाँ पे मैंने चढ़ा दिया है चावल और इधर देखिए सब्जी में मैंने गरम मसाला डाल दिया है और घी डाल दिया है ऊपर से। ऊपर से घी डालने से सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। यहाँ हम दाल के लिए तड़का रेडी कर रहे हैं। तो तड़का में मैंने जीरा और लाल मिर्च डाल दिया है और तेल में, और ये देखिए हमारे दाल में तड़का भी लग चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अब हम बना लेंगे सूरन की चटनी। सूरन मैंने निकाल लिया था दाल में से और इसमें मैंने नमक डाल दिया है, हरी मिर्ची कट करके डाल रही हूँ और इसमें हम डालेंगे जो हमारा अचार का मसाला होता है राई वाला, वो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। इसमें मैंने डाल दिया सरसों का ऑयल और इसमें हम डालेंगे नींबू। नींबू से जो सूरन में थोड़ा सा जो होता है ना, जो गले में लगता है वो नहीं लगेगा, अच्छे से बन जाता है, ये बहुत टेस्टी बनता है। तो यहाँ पे हमारा सूरन की भी चटनी बन के रेडी हो चुकी है। तो यहाँ अब हम पकौड़ी का जो है तैयार कर लेते हैं बैटर। तो यहाँ मैंने चावल फुला के और अच्छे से उसका पेस्ट बना लिया था, उसमें मैंने नमक और हल्दी डाल दिया है। यहाँ हमने वेजिटेबल्स कट कर लिए हैं पकौड़ी के लिए और कढ़ाई भी चढ़ा दिया है। और ये देखिए हमारा घोल रेडी हो चुका है। फ्रेंड्स चावल को फुला के जो बैटर बनता है ना, उससे पकौड़ी बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी बनके रेडी होता है। एक बार ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ मैंने ऑयल चढ़ा दिया है और ऑयल के गर्म होते ही हम फटाफट से हमारी पकौड़ियाँ गर्मा गर्म बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने जो है पहले पंप पंपकिन डाला है और इसको भी मैं इसी तरह से फ्राई कर लूँगी ऑयल में डाल के। इसी तरह से मैंने आलू, गोभी, पंपकिन, बैंगन, इस सब का पकौड़ा रेडी किया था और पापड़ भी बनाया था। लेकिन उतना बड़ा वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा जो है लॉन्ग वीडियो हो जाता, इसलिए मैंने पूरा आपको नहीं दिखाया। और ये देखिए कितना क्रिस्पी लग रहा है ये। और यहाँ पे हमारे यहाँ ये एक पत्ता मिलता है, बहुत ही टेस्टी होता है इसका भी पकौड़ा, तो ये भी मैंने बना के रेडी किया है। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ ज़रूर इसको शेयर किया जाए, बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए अब हम थाली लगा लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सब्जी रख लिया है, दाल रख लिया है इसमें, और ये है हमारी पंपकिन की भुजिया। और यहाँ पे मैंने बीच में रख दिया है चावल, और चावल के साथ ही यहाँ पे मैं रख दूँगी लौकी का भुजिया। और इसी के साथ यहाँ पे हमारा जो सूरन का चटनी हमने बनाया था वो है, जिसको जिमीकंद भी बोलते हैं फ्रेंड्स, बहुत जगह जिमीकंद बोला जाता है, हमारे यहाँ इसको ओल बोलते हैं। और यहाँ पे मैंने पकौड़ियाँ रख दिया है और ऊपर से मैं रख दूँगी पापड़। और हमारे थाली में जगह बिल्कुल भी नहीं बची थी, नहीं तो और भी जो है हमारे यहाँ आंवले का चटनी बना हुआ था और उसके बाद दही, चीनी, मिठाई और ये सब भी था, बट हमारे थाली में जो है वो स्पेस नहीं था, इसलिए मैं आपको नहीं दिखा पाई। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही मेहनत से इतने सारा खाना मैंने बनाया था। तो प्लीज़ वीडियो को जो है लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और मेरी रेसिपी को अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ ज़रूर से शेयर करें। आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमें, तो अपना सपोर्ट बनाए रखें। मिलते हैं किसी नए रेसिपी के साथ किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता दी।